सीधा सपाठ सवाल, इधर उधर की बात नहीं, विवादिज जगा पर क्या सरकार को राम मंदिर बनाना चाहिए ? 79 पीसदी लोग कहते हैं हाँ बनाना चाहिए 22 पीसदी लोग कहते हैं नहीं नहीं बनाना चाहिए जबकि पता नहीं वाले भी 9 फीसदी लोग है तीनों आकडों को करीब से देख लीजे क्योंकि यहीं से ये चर्चा आगे जाएगी और ये चर्चा बहुत माइने रखेगी ये कैसे वक्त पर जब याद रखें 29 जन्वरी को दोबारा सुप्रीम कोर्ट में बेंच गठित करके सुनवाई होनी है कि डेली कोर्ट यहरिंग हो या नहीं हो ऐसे वक्त पर जब 30 जन्वरी को सादू संत कुम्ब में कह रहे हैं कि हम एक बहुत बड़ा आयोजन करेंगे बनाना चाहिए केंदर में मोदी राजे में योगी फिर कहां है राम के लिए वो मंदिर जिसका आपने देश को सपना दिखाया था अगला सवाल जो हमने सवे में पूछा आपको आकड़े याद है ना उन हत्तर बहुत में तो पूने याद रखेगा 22 ऐसे है जो कह रहे है नहीं लेकिन 9 फीस दी ऐसे है जो कह रहे है कि पता नहीं क्या राम मंदिर पर सरकार को अध्यादेश लाना चाहिए अध्यादेश अध्यादेश बहुत सुना है कई लोगोंने उनके कान भी पक गए है कई लोग को अध्यादेश का आर्थ भी नहीं समझ में आ रहा है कि सरकार लाना चाहती है, नहीं लाना चाहती है, कोई कहता है प्राइवेट मेंबर बिल लाएंगे, फिर गायब हो जाता है, कुछ हुआ नहीं है, इस सवाल पर क्या अध्यादेश लाना चाहिए, देखिए, 67 पीसदी जनता अधेश की कह रही है, 13,000 सैंपल साइज है, इस सवे का, कहते हैं हाँ अध्यादेश लाना चाहिए, नहीं कहने वाले 24 पीसदी है, पता नहीं वाले एक बार फिर से 9 पीसदी कैटेगरी हैं, जो इस पर कोई भी खुलकर राय जाहिर नहीं करना चाहते हैं, त क्या वो वैद ठहरेगा, क्या है उसके पेच, यह सब आपको समझाएंगे, इसलिए हमने एक घंटे का यह कारक्रम रखा है, अगला सवाल, राम मंदिर का निर्मान, सुप्रीम कोर्ट के फैसलाई के मुताबिक होना चाहिए, देखिए, देश, लोकतंत्र, लोकतंत्र से चलेगा, तो यह बहुत महतुपूर्ण है, यहाँ पर 58 फीजदी लोग कह रहे हैं, हाँ, जो भी कोर्ट का निर्णाय होता है, उसी के मुताबिक काम होना चाहिए, जो कि 58% है, 30 फीजदी कहते हैं, नहीं, जबकि 12 फीजदी, 9 से यह आकड़ा 3 फीजदी उपर आकर, ऐस लोगों का पहुंच जाता है, जो इस पर पता नहीं वाले क्याटेगरी में चले जाते हैं, पता नहीं, इस पर नहीं बोलना चाहते हैं, लेकिन कोर्ट के फैसले के मुताबिक ही कदम होना चाहिए, राम मंदिर का निर्मान होना चाहिए, यह कहने वाले 58 फीजदी आपने देख लिया है बचर्चा की शुरुआत करते हैं, और पहला सवाल दिखाईए, एक बार पहला सवाल दिखाईए, क्योंकि यह जो 79 फीजदी है संबित पात्राजी, वो आपसे बहुत आस लगाए बैठा है, यह 79 फीजदी आपसे कह रहा है, कि हाँ सरकार को विवादित पर राम मंदर बनाना चाहिए